दोस्तों जब हम टेली सॉप्ट विर में अकाउंटिंग मेंटेन करते हैं वाफसर इंट्रि हम पास करते हैं और कुछ ऐसी वाफसर इंट्रि होती है जो गलती से हमने गलती इंट्रियां पोस्ट कर दी और बाद में उन वाफसर इंट्रियों को डिलीट करना पड़ता है लेक करना चाहिए था उसको हमने डिलीट किया ही नहीं लेकिन जिसको नहीं करना चाहिए उसको गलती से डिलीट कर दिया जिसके वजह से हमारे प्रैक्टिकली से गलती से हम किसी वापसरी इंट्री को डिलीट अगर कर देते हैं तो हमें उसको वापस रिकावर किस तरीके से कर सकते हैं तो दोस्तो ये वीडियो बहुत ही नोलेजेबल रहने वाला है इसलिए वीडियो को एंट तक कम्प्लीट जरूर देखना तो दोस्तो वीडियो कर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना अगर आपने मारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो चैनल को सब्स दोस्तो सबसे पहले हमें इस बात का पता होना चाहिए जो ट्रांजेक्शन टेली से हम डिलीट करते हैं तो वो डिलीट होने के बाद में जाती कहां पर है तो दोस्तो इसके लिए हम मारे टेली सॉफ्ट वेर के लिए एक रिसाइकल बिन टेडियल का हम यूज करते हैं और जैसे हम उस TDL फाइल को restore हमारी company में कर लेते हैं टेली software में तो हमें एक सबसे पहले आपको एक option आपको दिखाता हूँ मैं gateway टेली पर रहते हम display more reports पर जाएंगे और उसके बाद में end में आपको एक option देखने को मिलेगा यहाँ पर recycle bin का तो दोस्तों यह recycle bin का option आपको तभी मिलेगा अगर आपने recycle bin टेडियल अपलोड किया वह तो तो दोस्तों हमने जैसे कुछ transaction यहाँ पर कर रखिये जैसे आप डे बुक में और डे बुक में टोटल हमारे पास यह चार ट्रांजेक्शन है अब जो ट्रांजेक्शन है अब तो गलती से हमने इस पेमट वाउचर को डिलीट कर दिया मैं इस वाउचर को करूँगा डिलीट तो जैसे मैं डिलीट करूँगा तो एक वार्निंग मेरे को यहाँ पर मिलेगी और यूशर वांट टो मूव टू रिसाइकल बिन तो दोस्तों यह आपको और आपने रिसाइ रिसाइकल बिन में आ चुकी है तो दोस्तों अगर यह रिसाइकल बिन कर टेडियल मेरे पास नहीं होता तो यह इंट्री मेरी पर्मानेटली टेली सौप्टवेर से बार हो जाती है यानिकि पर्मानेटली ही डिलीट हो जाती है अगर इस इंट्री को मेरे पास रिकावर करन मैं, डिस्प्ले पर जाएंगे, औरडे बुक पर जाएंगे, तो आप अपपिरिए मेरे पास अभी तीन बिन में से यहां से हट जाएगी और वो इंट्री वापिस मेरे को day book में एक temporary रूप से अभी शोगी डिस्पले पर जाएगे और day book में जाएगे तो आप देखरों यहां पर यह optional के रूप में यहां पर शोरी है यानि कि अभी भी यह entry मेरे बुक्स में अभी तक पूरी तरीके से आई नहीं है अगर इस वाप्सर को हम पूरी तरीके से लाना चाहें तो इस वाप्सर को हम करेंगे अभी आप देखरी हैं यहां फर इसकी स्टेटर सल्टेश को करेंगे या हमरे यह रेगूलर भी कर सकते हैं जैसे हम राथ कर ga करेंगे अभी तो आप देख रहे हैं इस चूत्र औहप्सर southwest को हम्हाना में तर भी हम पर एक शूसक्थ के मैंघ यहांसे हटके esque तो दूसरों, लोड करने के लिए, हम F1-1 की help option पर आएंगे, और उसके बाद में, TDL and add-ons option आपको यहां पर देखने को मिलेगा, इस पर हम interface करेंगे, तो आप देख रहे हो, मेरे पास, यहां पर एक recycle bin, restore deleted voucher का TDL upload किया हुए, तो इसको मैं करूँगा यहां से, delete, तो delete करने क इसके लिए, मैं यहां पर F4-manage करूँगा, और इसको यहां से, मैं end of list करूँगा, अब उसके बादाखर हमें, इस TDL को वापिस upload करना हो, तो अब एक बार देख सकती है, जो recycle bin का option था, अब वो यहां से हट गया है, अगर अब मैं यहां से कोई entry delete अगर कर देता हूँ, त जरूर upload करके रखनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि बहुत यह benefit मिलता है, एक chance हमें मिल जाता है data recovery करने का, यानि कि अगर कोई data हमने delete कर दिया, तो एक chance मिलता है, अधर वाइस हमें खुद को भी याद नहीं रहता है, हमने कौन-कौन से entry delete कर दी, और किस type की वो entry थी, काफी तरीके से करी होती है, जिसका में काफी ज्यादा month के बाद वो entry दुबारा करनी पड़ती है, तो मुलब एक accountant है जो काफी परिशानी में आ जाता है, तो इस TDL फाइल को दुबारा upload करने के लिए हम वापिस F1 help feature पर जाएंगे, TDL पर हम जाएंगे, तो उसके बाद में जो म जो location है, path यहां पर पूरा है, तो इसको मैं यहां से करूँगा, copy, otherwise हम इस location को type भी कर सकते है, type करना मुस्किला तो, copy हम कर लेंगे, असान हो जाएगा, काम आरा, और वापिस हम चलते हैं, टेली पर, और यहां पर F4, manage local TDL, और इसके लिए हम local TDL starter file को yes रखेंगे, तो उसक पात पर और control V के साथ इस location को मैं यहां से कर दूँगा, paste, otherwise आप यहां पर select drive करके भी सिधा directly upload कर सकते हो, और load TDL को करूँगा, yes और end of list पर click करूँगा, अब उसके बाद में F6 मेर को यहां पर करना पड़ेगा, क्योंकि F6 का मतलब हो जाएगा, add on features, और इस option को अगर आप करने के मुझे जरूरत नहीं है, तो अब यहां पर देख रहे हो, यह जो recycle bin का option है, जो loaded है, statuses का, one TDL है, जो loaded है, वापिस हम वेक आएंगे, और display more reports पर आके देखेंगे, तो अब देख रहे हो, यहां पर यह recycle bin का जो option है, वापिस add हो चुका है, इस option के साथ में, तो दोस् entry है, जो मैंने सारा का सारा day book delete कर दिया, अब इसको वापिस recycle bin में हम जाएंगे, और सारी के सारी transaction में, यहां पर option देखने को मिलेगे, recycle one यहां पर option देखने को मिलेगा, जैसे जैसे हम इसको recycle करते जाएंगे, interface करते जाएंगे, तो यह entry recycle bin में से हटती जाएंगी, और effect मारी books पर नहीं पड़ेगा, वो एक तरीके का recycle bin में अलग ही entry है, और वारी जो day book में जो entry है, उस सभी का मारे books of count पर effect पड़ता है, तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको knowledgeable लगी हो, तो वीडियो को like जरूर कर देना, अभी तक आपनी चैनल को subscribe नहीं किया, तो please topic के साथ,